बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीक्वेंस एंड सीरीज़ के लेक्चर नंबर टू में हम क्वेश्चन नंबर टू को डिस्कस करते हैं। If x n approaches eight one two four, ये सीक्वेंस जो है इस डिटर्मिनेंट को अप्रोच कर रही है, तो इस सीक्वेंस की लिमिट मालूम करने के लिए सीक्वेंस कन्वर्ज कर रही है एट this determinant. जिस तरह के हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि सीक्वेंस कन्वर्ज कर रही थी किसी ख़ास इंटीग्रल में, डेफिनेट इंटीग्रल, तो हमने वो डेफिनेट इंटीग्रल की वैल्यू निकाल ली थी और वो सीक्वेंस की लिमिट निकली थी। इसी तरह अब ये सीक्वेंस जो है कन्वर्ज कर रही है इस डिटर्मिनेंट पे, टू बाई टू का डिटर्मिनेंट है, तो इसकी वैल्यू मालूम करने के लिए हमें डिटर्मिनेंट की वैल्यू मालूम करनी होगी। इसी तरह एक और सीक्वेंस है वाई एन जो इस डिटर्मिनेंट पे कन्वर्ज करती है, तो ये तो क्वेश्चन हो गया। Then मालूम करना है limit x n over y n, यानी इसकी लिमिट और इसकी लिमिट मालूम करने के बाद ही फिर ये आंसर आएगा। तो ये आपके पास है एटीन ऑप्शन, फिफ्टीन, ट्वेल्व, नाइन। हम ज़रा देखते हैं कि पहला डिटर्मिनेंट एट वन टू फोर उसकी ज़रा वर्किंग यहाँ पे करते हैं। तो आपको जैसे पता है कि eight into four minus one into two, तो थर्टी टू माइनस टू ये आ जाएगा थर्टी। दूसरे डिटर्मिनेंट की एक्सपेंशन करते हैं, वो भी इस तरह ही one into four minus one into two, one into four into one minus two, one into two, तो ये आ जाएगा फोर माइनस टू। अब इसका आंसर टू आ गया। तो एक्स एन और वाई एन लिमिट जो है वो किसको अप्रोच करेगी, thirty over two. X n आपका थर्टी निकला, एक्स एन थर्टी को अप्रोच कर रहा है, वाई एन जो है वो टू को अप्रोच कर रहा है, तो एक्स एन और वाई एन जो है थर्टी ओवर टू को अप्रोच करेगा। तो आंसर हमारे पास क्या आ गया, फिफ्टीन। तो फिफ्टीन वाली ऑप्शन जो है, फिर ये ऑप्शन जो है वो ठीक है, फिफ्टीन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। वर्किंग हमने देख ली इसकी। तो two sequences x n y n are said to be equal if and only if x n is equal to y n for all n। देखिए भाई, सीक्वेंस की टर्म्स जो हैं, करस्पॉन्डिंग टर्म्स अगर उसकी सारी की सारी दो सीक्वेंसेस की इक्वल होंगी तो वो सीक्वेंसेस बराबर होंगी। ये पहली ऑप्शन में तो ये कह रहा है x n y n guaranteed है फाइव हंड्रेड टर्म के बाद के एक्स एन वाली सीक्वेंस जो है उसकी फाइव हंड्रेड टर्म और वाई एन वाली जो सीक्वेंस है उसकी फाइव हंड्रेड टर्म जो है इक्वल होंगी और उसके बाद भी इक्वल हैं। लेकिन पहली वाली टर्म्स के बारे में यहाँ गारंटी नहीं है, क्या एक्स एन वाई एन के बराबर होगा कि नहीं होगा, it is not given to you. वो स्टार्ट ही एन फाइव हंड्रेड से होता है, यानी यहाँ पे फाइव हंड्रेड लगाएं और यहाँ भी फाइव हंड्रेड लगाएं तो वहाँ पे कंफर्मेशन होती है कि वो जो है वो बराबर हैं।
ये 50 से शुरू होता है, 49 तक का गारंटी नहीं है। ये 5 से शुरू होता है, यानी पहली चार टर्म्स की गारंटी नहीं है कि वो बराबर करस्पॉन्डिंग टर्म्स इक्वल हैं कि नहीं है दोनों सीक्वेंस की। इस सीक्वेंस की और इस सीक्वेंस की पहली चार टर्म्स जो हैं करस्पॉन्डिंग टर्म्स इक्वल हैं कि नहीं, यानी फर्स्ट फर्स्ट इसकी फर्स्ट टर्म इसकी फर्स्ट टर्म के बराबर है या नहीं है, यहाँ से नहीं पता चल रहा। सेकंड टर्म इसकी सेकंड टर्म के बराबर है कि नहीं, ये पता यहाँ से नहीं चल रहा। थर्ड टर्म थर्ड टर्म के बराबर है कि नहीं पता नहीं चल रहा। फोर्थ टर्म फोर्थ टर्म के बराबर है कि नहीं पता नहीं चल रहा। लेकिन फिफ्थ टर्म से कंफर्मेशन शुरू हो गई है, इसकी फिफ्थ टर्म इसकी फिफ्थ टर्म के बराबर है और आने वाली बाकी भी करस्पॉन्डिंग टर्म्स इक्वल हैं। तो फिर ये गारंटी चूंकि पहली चार टर्म्स के बारे में है नहीं है, इसलिए ये भी कंडीशन नहीं लगेगी। और जो जो करेक्शन आएगी वो क्या होगी, जैसे मैंने कहा कि सारी टर्म्स के लिए होना चाहिए, फॉर ऑल एन वाला ऑप्शन जो है that's correct option. A sequence xn is said to be bounded if and only if there is a positive number m such that, ये बाउंडेड की डेफिनेशन है, xn mod lesser or equal to m, ये इसका इसकी ऑप्शन जो है वो दुरुस्त ऑप्शन है कि सीक्वेंस की टर्म्स जो हैं उसका ये कंडीशन अगर वो सेटिस्फाई करे तो सीक्वेंस जो है वो बाउंडेड होती है। The limit of a sequence if it exist is unique. ज़ाहिर बात है अगर किसी सीक्वेंस की लिमिट एग्जिस्ट करती है तो वो फिर यूनिक होती है। दो लिमिट्स अगर हों तो वह सीक्वेंस फिर कन्वर्ज नहीं करती। कन्वर्ज होने का तो मतलब है इकट्ठे होना किसी एक जगह पे। Every convergent sequence is bounded. जी ये एक रिजल्ट भी है मैट्रिक्स स्पेसिस में भी और यहाँ भी सीक्वेंस सीरीज वाले चैप्टर में, इन्फिनिट सीरीज वाले चैप्टर में भी कि every convergent sequence is bounded. A sequence an is said to be non-decreasing. Non-decreasing से मुराद क्या है कि वो इंक्रीजिंग नहीं है, यानी बाद में आने वाली टर्म्स जो हैं वो बढ़ती नहीं है। बाद में आने वाली टर्म्स जो हैं वो कह रहा है कि बढ़ती नहीं है। नॉन डिक्रीजिंग से मुराद क्या होती है कि डिक्रीज नॉन नॉन डिक्रीजिंग से मुराद ये है, डिक्रीजिंग तो होगी ना कि बाद में आने वाली टर्म जो है वो छोटी हो जाती हैं, और नॉन डिक्रीजिंग से मुराद क्या है कि बाद में आने वाली टर्म जो है वो छोटी नहीं होती। तो फिर क्या लगेगा, बाद में आने वाली टर्म कौन सी है, ए एन, ए एन के बाद में आने वाली टर्म जो है ए एन प्लस वन है। तो यहाँ क्या कह रहा है कि बाद में आने वाली टर्म जो है या तो पहली टर्म के बराबर होगी या उससे बड़ी होगी। तो फिर इसको हम क्या कहते हैं, ये ऑप्शन जो है ये नॉन डिक्रीजिंग के लिए करेक्ट ऑप्शन है, क्योंकि अगर आप इसमें ये लगाएंगे तो ये डिक्रीजिंग है क्योंकि बाद में आने वाली, ये बल्कि स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है क्योंकि बाद में आने वाली टर्म छोटी हो गई है और ये बाद में आने वाली टर्म जो है वो छोटी भी हो रही है, बराबर भी हो सकती है, तो ये डिक्रीजिंग है। तो हमने लेनी है नॉन डिक्रीजिंग। तो नॉन डिक्रीजिंग में बाद में आने वाली टर्म जो है पहले वाली टर्म से के बराबर हो सकती है या उससे बढ़ सकती है, तभी जाके नॉन डिक्रीजिंग होगी। जी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? A sequence a n is said to be non increasing. अभी आपको समझ आ गई होगी नॉन इंक्रीजिंग क्या है, कि वो इंक्रीजिंग ना हो, यानी बाद में आने वाली टर्म जो है इंक्रीजिंग कब होती है? जब बाद में आने वाली टर्म बड़ी हो। तो बाद में आने वाली टर्म बड़ी नहीं होनी चाहिए, यानी फिर कौन सी ऑप्शन लग सकती है? बाद में आने आने वाली टर्म बड़ी ना हो, वो कौन सी ऑप्शन है? वो ये वाली ऑप्शन है जिसमें बाद में आने वाली टर्म जो है पहले वाले पहले वाली टर्म से छोटी हो रही है या बराबर हो रही है। यहाँ तो काम ख़राब है, ये तो बाद में वाली टर्म बढ़ जाती है, तो ये तो इंक्रीजिंग हो जाएगी, ये भी इंक्रीजिंग हो जाएगी, लिहाजा ये वाली ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। A sequence a n is said to be strictly increasing. Strictly increasing में होता है कि वो बाद में आने वाली टर्म बड़ी हो और इक्वालिटी का चांस ना हो, तो वो ये है। स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग में बाद में आने वाली टर्म जो है वो बढ़ जाए और इक्वालिटी का चांस ना हो, स्ट्रिक्टली यानी उसके ऊपर कंडीशन सख्त है। अब आप देखें कि a sequence a n is said to be strictly decreasing, यानी बाद में आने वाली टर्म जो है वो छोटी होती जाए और इक्वालिटी का चांस ना हो, वो ये है, बाद में आने वाली टर्म ये है और ये छोटी होती जा रही है। A bounded monotonic sequence is convergent, ये रिजल्ट है हमारे पास, बाउंडेड मोनोटोनिक सीक्वेंस हमेशा कन्वर्जेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, limit n approaches infinity l n n over n, इसमें से आंसर ढूंढना है। अब इसका आंसर करने के देखने के लिए हम थोड़ी सी इसकी वर्किंग करते हैं और वर्किंग के लिए एक थ्योरम है। अब ये थ्योरम मैं ज़रा आपको याद कराने लगा हूँ। Suppose that f of x is a function defined for all x greater equal to n naught. ये कोई फंक्शन है जो for all x greater equal to n naught के लिए डिफाइंड है, एंड एक सीक्वेंस है a n is a sequence of real number such that a n is equal to f of n, यानी f ये जो फंक्शन है उसकी रेंज है उसमें x की जगह आप, आप n डाल दें तो f of n जो, यानी आप क्या कहेंगे, सीक्वेंस की फर्स्ट टर्म a one जो एफ ऑफ वन के बराबर है, सीक्वेंस की सेकंड टर्म जो है वो एफ ऑफ टू के बराबर है, सीक्वेंस की थर्ड टर्म जो एफ ऑफ थ्री के बराबर है। इस किस्म का अगर पोर्शन है तो फिर वो कहता है अगर फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट करे तो वही सीक्वेंस की लिमिट होगी। Limit x approaches infinity f of x is equal to L, और यहाँ पे limit n approaches infinity n is equal to L. यानी अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो, f of x is a function defined for all x greater equal to n naught, और दूसरी कंडीशन साथ क्या है, a n is equal to f of n, then अगर फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट करेगी तो वो सीक्वेंस की लिमिट होगी। तो यही चीज़ हम यहाँ पे लगाते हैं। यहाँ आपको नज़र आ रहा है ए एन किसके बराबर है, एल एन ओवर एन, तो एफ ऑफ एक्स हमने रख लिया L n x over x. ये जो फंक्शन है define for all x greater equal to one, x greater equal to one के लिए एक्स वन रख देंगे तो क्या आंसर आएगा, एक्स वन रख देंगे तो आपके पास आंसर जो है वो आ जाएगा लॉग वन। आगे चलते हैं, a n is equal to L n over n, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, क्योंकि आपने एफ ऑफ एक्स ये रखा है तो इस थ्योरम के मुताबिक a n f of n के बराबर होना चाहिए। यहाँ एक्स की जगह अगर हम एन पुट करें तो एफ ऑफ एन क्या बनता है, लॉग एन ओवर एन, ये एफ ऑफ एन बनता है, तो ए एन इसके बराबर आ गया for all n greater equal to one. Using theorem number four, अब इसका मतलब है कि अगर आपने इस लिमिट, इसकी सीक्वेंस की लिमिट मालूम करनी है तो आपको इस फंक्शन की लिमिट मालूम करनी होगी। Limit n approaches infinity a n, limit x approaches infinity f of x, और limit n approaches infinity a n की जगह आ गया लॉग एन ओवर एन, और limit x approaches infinity f of x की जगह उसकी वैल्यू लगा देंगे। अब आप अगर एक्स की जगह इन्फिनिटी पुट करें तो ये इन्फिनिटी ओवर इन्फिनिटी फॉर्म है, इन्फिनिटी ओवर इन्फिनिटी फॉर्म, और इन्फिनिटी ओवर इन्फिनिटी फॉर्म आ जाए तो लॉपिटल रूल लगाते हैं। लॉपिटल रूल क्या था, ऊपर वाले का डेरिवेटिव अलहदा लेना है, नीचे वाले का डेरिवेटिव जो है वो आपने अलहदा लेना है। तो लॉपिटल रूल आ गया one over x, log x का derivative one over x, x का डेरिवेटिव वन। अब आप इसको लिख सकते हैं limit n approaches infinity one over x. अब आप एक्स की जगह इन्फिनिटी लगाएं, वन ओवर इन्फिनिटी, और this is equal to zero. अगला क्वेश्चन जो है वो क्या है, limit n approaches infinity two n over n square plus three under root, इसका आंसर मालूम करने के लिए इसकी भी ज़रा कैलकुलेशन करते हैं। तो लिमिट एन अप्रोचेज इन्फिनिटी क्या किया हमने, डिनोमिनेटर में से एन स्क्वायर कॉमन लिया, अंडर रूट के बाहर आके वो एन रह गया और यहाँ पे रह गया थ्री ओवर एन। अब ये वाला एन और ये वाला एन आपस में कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास रह जाएगा two over limit limit n approaches infinity two over n plus three over n. अब आप ज़रा यहाँ पे थ्री ओवर एन डालें, थ्री ओवर इन्फिनिटी आ जाएगा, तो वो आपके पास थ्री ओवर इन्फिनिटी ज़ीरो बन जाएगा, तो टू ओवर वन प्लस, तो ये आपके आपके पास आंसर आ गया टू ओवर वन, जो कि टू बन गया आंसर।
तो आपके पास फिर इस क्वेश्चन का आंसर जो है करेक्ट ऑप्शन जो है वो क्या है फिर टू। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन ज़रा देख लें, ये भी वर्किंग है। Limit n approach infinity n cube over five n cube plus four n square plus eight. तो इसमें भी आपको पता है कि अगर इसकी वर्किंग करने लगेंगे तो we can take common n cube from the denominator, leaving here 5, and here we will have 4 over n, and here definitely we will have 8 over n cube. Now cancelling this n cube from the numerator and the denominator, we will have 1 over 5 plus 4 over n plus 8 over n cube. Now when you put n is equal to infinity, 4 over n will become 0, 8 over n will become 0, and ultimately you will get 1 over 5. Here 1 over 5, and this term becomes 0, this term becomes 0. This gives you 1 over 5, and uh, which option should be the correct option? 1 over 5, C part. Uh, turning to the next question, uh, ये भी ज़रा बड़ा दिलचस्प क्वेश्चन है कि ln 1 over 2 plus ln 1 over 3 plus ln 3 over 4 plus up to so on ln n over n, इसका आंसर लिखना है जी। इनमें से ये चार आंसर हैं, log 1 by 2, log n over n plus 1, log uh, 1 over n plus uh, 1 over n plus 1 या फिर 0। अब इसकी वर्किंग भी ज़रा देखते हैं। मैंने लिखा log 1 over n up to so on. आपको कोई फार्मूला याद है log का? Log a plus log b plus log c up to किस बराबर होता है? Log a b c, उसे कहते हैं सम टू प्रोडक्ट फार्मूला। तो ये आपके पास आ गया। ये क्या बनेगा फिर? Log 1 by 2 into 2 by 3 into 3 by 4 and up to so on n by n plus 1। ये I hope कि ये सबको समझ आ गई होगी। Log a plus log b बराबर होता है log a b के। तो इसी तरह कंटिन्यू कंटिन्यू करेंगे आप सारे का सारा। अब आप बड़े गौर से देखते हैं कि आपके पास ये टर्म्स कैंसिल हो जाती हैं। कौन कौन सी टर्म कैंसिल होती है आपके पास? टू न्यूमरेटर से और टू डिनोमिनेटर से कैंसिल हो जाता है। I think ये आपको समझ आ गई होगी कि टू न्यूमरेटर से और डिनोमिनेटर से कैंसिल हो जाता है। इसी तरह टू डिनोमिनेटर, नेक्स्ट अगर आप स्टेप देखते हैं तो नेक्स्ट स्टेप आपका थ्री जो है न्यूमरेटर से और डिनोमिनेटर से कैंसिल हो जाता है। तो इसी तरह इस फोर को बड़े गौर से देखें, आपको आगे नज़र कुछ नहीं आ रहा तो आप, लेकिन आगे आने वाला फोर ही था, न्यूमरेटर में आगे आने वाला फोर ही था, तो आपका ये डिनोमिनेटर वाला जो है वो आगे आने वाला जो न्यूमरेटर वाला फोर है उससे डेफिनेटली कैंसिल आउट हो जाएगा। ऑब्वियसली इस वक्त नज़र नहीं आ रहा, लेकिन अब ज़ाहिर बात है इतनी टर्म्स हम कैसे लिख सकते हैं, तीन चार टर्म्स लिखनी है, कंटिन्यूशन है। अब लाइकवाइज ये जो न्यूमरेटर का एन है it will be cancel out the n of the denominator which we are not seeing here. जैसे ये ये फोर डिनोमिनेटर का फोर न्यूमिनेटर के फोर से कैंसिल हुआ, इसी ऊपर फोर नजर नहीं आ रहा लेकिन वो मौजूद जब सारी टर्म्स लिखेंगे तो आएगा। इसी तरह ये वाला एन इससे कैंसिल हो गया और कैंसिल करने के बाद आपके पास जो रिजल्ट बचता है, बाकी सारा कुछ तो कैंसिल हो गया, तो सम अब क्या रह गया, log one over n plus one. तो फिर आंसर इसका कौन सा सही हुआ, सामने नजर आ रहा है आपको, सी पार्ट जो है वो ऑप्शन इसकी करेक्ट है। ये वर्किंग हमने कर ली और ज़रा आगे चलते हैं। ये अब इसकी वर्किंग तो होपफुली आप कर लेंगे, log one by three plus log three by five plus log five by seven up to so on. इसकी वर्किंग तो आप कर लेंगे तो आपको नजर आ रहा है लॉग थ्री थ्री से कट जाएगा, फाइव फाइव से कट जाएगा, सेवन सेवन से कट जाएगा, टू एन माइनस वन इस टू एन माइनस वन से कट जाएगा, उसी तरह जिस तरह पीछे वर्किंग की है, तो ultimately one over two n plus one हमारा रह जाएगा। ये देखें, for the series sigma n varies from 1 to infinity n over 8 raised per n limit n approaches infinity a n plus 1 over a n is equal to this। तो आप पहले इस सीरीज में से a n तलाश करेंगे, तो a n क्या है इस सीरीज में से, उसकी जरा वर्किंग देखते हैं। A n है n over 8 की पावर n। अब a n तो तलाश कर लिया ये वाला, a n plus one भी तलाश करेंगे, वो कैसे करेंगे, इसी में n की जगह n plus one put कर दें, n की जगह n plus one put किया वो a n plus वो वन हो गया, n की जगह n plus one put किया n plus one और n की जगह n plus one तो वो एट की पावर n plus one हो गया। तो अब आप देखते हैं कि ये जो एट की पावर n plus one है, एट लहदा कर दिया और एट की पावर n लहदा कर दी, ऊपर से n plus one जो है वो रह गया। अब आपने a n आपको गिवन था, उस गिवन की मदद से सीरीज की ये जो टर्म है it is a n. With the help of this a n you had you just have calculated a n plus 1, which is n plus 1 over 8 into 8 raised per n. Now what we are going here, we are just finding this limit. Limit n approaches infinity a n plus 1 over a n. Limit n approaches infinity, what is the value of a n plus 1? As we calculated just here, n plus 1 over 8 into 8 raised per n, and what is the value of a n? N over 8 raised per n. Now obviously you can cancel 8 raised per n, this 8 raised per n and this 8, 8, 8 raised per n, and we will have here limit after cancelling limit n approaches infinity n plus 1 over 8 over n. Now ultimately this 8 will become on in the uh, denominator, leaving n plus 1 over 8n. And finally we can take 1 over 8 outside the limit, और आपके पास अब रह गया limit n approaches n plus 1 over n. इसकी कैलकुलेशन करने के लिए ये आप लगाते हैं। अच्छा ये स्टेप रिपीट हो गया है, वो ज़रा आप देख लें। और अब आप डिवाइड करेंगे इसको n over n plus one over n, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा one over eight n approaches infinity n over n one, और ये वाला आपके पास क्या आ गया है वन ओवर एन। अब आप एन की जगह इन्फिनिटी पुट करते हैं तो वन ओवर इन्फिनिटी जीरो हो जाता है, तो आपके पास आंसर आ जाता है वन ओवर एट, और आपकी करेक्ट ऑप्शन जो बनती है वो ये बनती है वन ओवर एट। कौन सा ऑप्शन है? बी पार्ट आपकी करेक्ट ऑप्शन बनती है। होपफुली ये आपको क्लियर होगी होगी बात कि जी इस सीरीज में। अब ये तो एक क्वेश्चन है, इस तरह के बेशुमार और बना के वो दे सकता है आपको, और इतनी लंबी कैलकुलेशन तो सिर्फ आपको समझाने के लिए है कि ये आपने उसको जल्दी से वर्क करना है, क्योंकि इतना ज़्यादा टाइम आपके पास होगा नहीं पेपर में कि आप इतना लंबा काम कर सकें। अब ज़रा ज़रा आगे चलते हैं कि आगे आगे हमारे पास क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये फिर वही है, पिछला क्वेश्चन ये है, I think मैंने सिर्फ उसका रेसिप्रोकल ले लिया है, वो आ, वो था limit n approach n approach infinity a n over n plus one calculate करना था, a n plus one over a n था, अब a n over n plus one है तो उसी का रेसिप्रोकल आ जाएगा। होपफुली इसका आंसर भी जो है अगर आप वही वर्किंग करें तो डी पार्ट आना चाहिए, क्योंकि वहाँ वन ओवर एट आया था। If the series a n converges then, अच्छा भी अगर सीरीज कन्वर्ज करे तो ये हमारा रिजल्ट है बड़ा इंपॉर्टेंट कि अगर सीरीज कन्वर्ज करे करती है तो उसकी एन टर्म की लिमिट जो है वो जीरो को अप्रोच करती है। ये बड़ा ही एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, आगे चल के कंपैरिजन टेस्ट वगैरह में हम ये लगा लगाते भी हैं। फिर वो कहता है कि अगर limit n approach is not limit n approach infinity n is not equal to zero then the series, तो डेफिनेटली ये फिर डाइवर्ज करेगी ना, ऊपर कंडीशन लगा के तो आए हम कि अगर तो वो कन्वर्ज करती है तो फिर जीरो होना है, और अगर वो जीरो नहीं है तो फिर डाइवर्ज करेगी, फिर कन्वर्ज कर ही नहीं सकती। तो ये उसी से ही वही रिजल्ट है, दूसरे तरह से पूछ लिया गया है। The series whose terms are alternatively positive and negative are called, तो जैसा कि बताया जा रहा है अल्टरनेटिव पॉजिटिव एंड नेगेटिव, इसको अल्टरनेटिंग सीरीज कहते हैं। और अल्टरनेटिंग सीरीज टेस्ट भी हमारे पास मौजूद हैं, वो भी हम लगाते हैं अल्टरनेटिव कंडीशनल कन्वर्जेंस या एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस के लिए। The interval in which a power series converges at each point of the interval is called the uh, called an interval of convergence कराएगा, जिसमें जिस इंटरवल में हर पॉइंट के ऊपर सीरीज कन्वर्ज करे उसको हम इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस कहते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The half of the length of interval of convergence is called the radius of, ज़ाहिर बात है वो रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस ही होगा ना, क्योंकि ऊपर आप कह रहे हैं इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस की बात कर रहे हैं, तो उसका रेडियस जो है वो रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस ही होगा। ये क्या कह रहा है जी, by ratio test the radius of convergence is R. हाँ जी, रेशियो टेस्ट से ये आएगा limit n approaches infinity a n over n plus one mod, ठीक है। ये रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस का ये फार्मूला है। रेशियो टेस्ट का ये होता है, लेकिन रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस में वो रेडियस की वजह से वो जब हम ड्राइव करते हैं तो इस फॉर्म में आ जाता है। लिहाजा आंसर जो है आपका फिर ये पार्ट होगा limit n approaches infinity a n over a n plus one mod. इसी तरह बाई रूट टेस्ट जब लगाते हैं तो रूट टेस्ट बेसिकली ये होता है, रूट टेस्ट जो है वो ए एन की पावर वन ओवर एन है, तो आपका फिर वो रेसिप्रोकल हो जाएगा वन ओवर ए एन की power one over n, power इस रूट है ना, एक्चुअली रूट कह रहे हैं ना, इसके नाम से है, तो वन ओवर एन। अब ये दो सीरीज हैं, sigma one n varies from one to infinity n and sigma n varies from one to sigma n varies from one to infinity b n be series of positive terms. और ये ज़रा देखें, वो कहता है a n is lesser or equal to b n, यानी आपके पास जो ए एन की जो ये जो सीरीज है फर्स्ट सीरीज, इसकी एन टर्म जो है वो बी एन की सीरीज की एन टर्म से छोटी है। और अगर वो कहता है सीरीज कन्वर्ज करे तो ये सीरीज क्या होगी, बी एन बड़ी सीरीज है, याद रखें अगर बड़ी सीरीज कन्वर्ज करे तो छोटी लाजमी कन्वर्ज करती है, और अगर छोटी डाइवर्ज करे तो बड़ी लाजमी डाइवर्ज करती है। यहाँ बहरहाल कन्वर्जेंस किसकी उसने कही हुई है, बड़ी की। बड़ी सीरीज अगर कन्वर्ज करती है तो फिर छोटी ने तो लाजमी कन्वर्ज करना है, और आंसर जो आएगा ये वाला है।